अरे हेल्थ वर्कर्स के उपर हमला होता था, कोई लड़ाई जगड़े होते तो उनको सुरक्षा परदान करने के लिए डॉक्टर हो, नर्स हो, परामेडिकल स्टाफ हो इसके लिए भी हमने Epidemic Diseases Act में उसमें बदलाम किया और इसके लावा, जो हम कहते हैं कि संकट में अफसर देखने के बाद तो एक बड़ा उधारन यहां पर नजर आता है कि जहां भारत में एक भी PPE किट बनाने की कंपनी नहीं थी, आज 300 से ज़्यादा यूनिट है, 3 लाग से ज़्यादा पीपी किट एक दिन में बनाई जाती है और N95 मास्क भी लाखों के संख्या में आज भारत में प्रति दिन बनाई जाते हैं यह एक बड़ा बदलाव है और HCQ टेबलेट्स भी लगभग 11 करोड का उसका उत्पादन किया गया, यह अपने आपने उस दिशा में कदम है इसके अलावा जो हमने कम्प्लाइंस बड़न में कमी शुरुवात में की थी वो भी शुरुवात में कदम था क्योंकि 31 मार्ज निज्दीक आ रही थी बहुत सारा दबाब कम्पनियों पर रहता है तो related party transactions के जो provision से उसका युक्तिकरण किया गया और compliance बड़न को कम करने के लिए इस COVID-19 के समय बहुत सारे प्रावधान Companies Act 2013 में उसके अंतरगत ये प्रावधान किया गया कि जो board meetings है, EGMs है, AGMs है उनको आप technology के माद्यम से कर सकते हैं आपको व्यक्तिगत रूप से वहाँ प्रुपस्थित नहीं रहना पड़ेगा और एक बड़ा बात ये कि rights issue जो है अब उसकी listing भी digital India की leverage करते हुए हम इसको online कर सकते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा कदम है PM CARES का जो fund create किया है, उसको भी CSR में उसको हमने recognize किया है जिस तरह से सरफेसी Act और DRT में पहले recovery के प्रयास किये जाते थे Insolvency Bankruptcy Code में 2016 के आने के बाद इसमें दुगने से ज़्यादा recovery हुई है 221 केसों में 44% recovery इसमें हुई है Admitted claims जो हैं वो लगबख 4,13,000 करोड के हैं और जो वसूलियों के रकम है वो लगबख 1,84,000 करोड है और जो 13,556 केसिस हैं उसमें लगबख 5,000,000 करोड रपया admission से पहले ही जो ऐसे उसकी amount थी उससे पहले withdraw इतने केसिस को कर लिया किया ये भी एक बहुत बड़ी बात उस दिशा में है शिक्षा के क्षेतर में टेकनोलोजी का उप्योग कैसे हो अब एक मीडिया में भी चर्चा थी, सोशल मीडिया में भी कि गरीब के बच्चे तक COVID-19 के समय शिक्षा की विवस्ता कैसे पहुंचाई जाए ये चुनौती पून समय है लेकिन हमारे HRD मंत्राले ने इसको बड़ी जिम्मेदारी और गंभीरता के साथ लिया और परदान मंत्री जी के निर्देश पर अगर कुल मिलाकर देखा जाए जैसे स्वेम प्रभाद डीटीए चैनल पहले चलते थे आज भी चलते हैं वो मदद और सैयोग करने के लिए उसके माद्यम से इन लोगों तक पहुंचा जाएगा जहां पर इंटरनेट की सुविदा नहीं है और इसके लिए तीन चैनल को चिनहित कर लिया गया है शिक्षा परदान कराने के लिए और बारा और नए चैनल को इसमें जोड़ दिया जाएगा यही नहीं लाइव इंट्रेक्टिव सेशन्स इसका टैलीकास्ट भी हो सके इसका प्रावधान भी एकसपर्ट के माध्यम से किया गया ताकि Skype के माध्यम से आफ इसका कर सके प।्राइवेट DTH आपरेटर तक भी हम पहुंचे हैं ताकि Tata Sky, Airtel और ऐसे जो बाकी प्लाटफॉरम से उसके माध्यम से भी हम अपनी पहुंच बढ़ा कर देश के क्रोडों लोगों तक पहुंच सके और शिक्षा को उन तक पहुंचा सके हमने राज्यों से भी अनुरोद किया है कि आप चार घंटे का हमें ऐसा कॉंटेंट एजूकेशन का दें ताकि हम स्योंप्रभा चैनल प पुंचा को प हुझाएट गिडिटान एंस।